फेक न्यूज या मिस इंफॉर्मेशन जो सेंट्रल गवर्नमेंट के खिलाफ है, उस पर एक इंडिपेंडेंट यूनिट जो सरकार के अंतर्गत रहेगी, बॉडी, वो फैक्ट चेक करेगी। सरकार ही कोतवाल है, सरकार ही मुजरिम है, सरकार ही जज है, सरकार ही सब कुछ अपने बारे में करेगी।
नमस्कार, मैं हूं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9NEWS। इस वक्त की बड़ी खबर से शुरुआत कर रहे हैं और बड़ी खबर दरअसल जो है वो इस मसले को लेकर है जो आप जानना चाहते हैं। और वो मसला क्या है जरा गौर से समझिए। वो मसला है अडानी का, वो मसला है अडानी घोटाले का और इसकी सच्चाई को समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। एक तरफ अडानी मसले को लेकर क्या भारत सरकार ने नए कानून बना दिए हैं, क्योंकि ये कांग्रेस का बहुत बड़ा आरोप है कि दरअसल भारत सरकार ने वो कानून बना दी जिससे अडानी मसले को ना उठाया जा सके, क्योंकि गोदी मीडिया ऑलरेडी नहीं दिखा रही है और कुछ सोशल मीडिया दिखा रहे थे, तो उसके लिए सरकार ने कानून ला दिया। किस तरीके से कांग्रेस हमला बोल रही है, जरा ये रिपोर्ट देखिए।
फेक न्यूज या मिस इंफॉर्मेशन जो सेंट्रल गवर्नमेंट के खिलाफ है, उस पर एक इंडिपेंडेंट यूनिट जो सरकार के अंतर्गत रहेगी, बॉडी, वो फैक्ट चेक करेगी। सरकार ही कोतवाल है, सरकार ही मुजरिम है, सरकार ही जज है, सरकार ही सब कुछ अपने बारे में करेगी। तो अगर आप कोई सवाल सरकार से उठाते हैं जो कि असहज है, तो अब ट्विटर, फेसबुक, यूट्यूब, व्हाट्सएप, तमाम ऐसे प्लेटफॉर्म्स को सरकार ने अपने आप को एक एकाधिकार दे दिया, एक छत्र राज दे दिया है कि वो उनसे कहकर उस न्यूज को हटा सकते हैं। लेकिन ज्यादा कुछ कहने से पहले सरकार के ट्रैक रिकॉर्ड की बात कर लेते हैं। आपको याद होगा 2019 में चुनाव के जस्ट पहले आप ही के एक साथी ने बहुत बड़ी एक स्टोरी लगाई थी कि हिंदुस्तान में बेरोजगारी 35 साल में सबसे ऊपर है। सरकार की फैक्ट चेक यूनिट ने उसको फेक न्यूज बताया था और 31 मई को जब मोदी जी शपथ ले रहे थे तो एनएसएसओ ने वो डेटा जारी किया और 45 साल में सबसे ऊपर बेरोजगारी थी। तो जिसको आप चुनाव के पहले फेक न्यूज बता रहे थे और उस डेटा को आपने एनएसएसओ को निकालने नहीं दिया, वो 3 महीने बाद डेटा भी सही था, खबर भी सही थी, सरकार को बचाने का काम खुद सरकार ने किया था फेक न्यूज कहकर। रिपोर्टर्स कलेक्टिव ने एक स्टोरी करी मार्च में 2022 में और उन्होंने कहा कि आधार जो है वो मिड डे मील स्कीम्स के लिए, जो पोषण की स्कीम्स होती हैं बच्चों के लिए, वो मैंडेटरी कर दिया जाएगा।
सरकार ने, सरकार की यूनिट ने उसको जून में फेक न्यूज बताया कि ये फेक न्यूज है। और अगस्त में विमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट ने एक नोटिस जारी किया और कहा कि आधार मैंडेटरी नहीं होगा। अगर वो फेक न्यूज थी तो आपको ऐसा क्यों करना पड़ा? सवाल सिर्फ इस बात का है। अगर वो फेक न्यूज थी तो आपको नोटिफिकेशन क्यों जारी करना पड़ा? तीसरी स्टोरी मैं बताती हूं। गलवान में हमारे 20 जाबाजों की शहादत होती है। आप में से बहुत लोगों ने सोर्सेस के माध्यम से पुष्टि कराई, आपने स्टोरी चलाई कि 20 जाबाजों की शहादत हुई है, झड़प हुई है गलवान वैली में, और उस खबर को आप इस देश के सामने लाए। इस सरकार ने उसको डिनाई किया, इसको फेक न्यूज कहा गया तब तक जब तक बॉडीज वापस घर नहीं आने लगी, और फिर डिफेंस मिनिस्ट्री को अपनी वेबसाइट पर इसकी पुष्टि करनी पड़ी। तो हर जो चीज असहज रहेगी उसको आप पहले डिनाई करके फेक न्यूज कर दीजिएगा और उसके बाद उसी पर एक्शन लिया जाएगा। मुझे अभी भी याद है यूपी में चीनी ऐप अपने फोन से हटाया जाए, ये खबर चली थी, उसको भी बोला गया था फेक न्यूज है। फिर पुष्टि सरकार नहीं करी, वहां के एडीजी नहीं करी कि नहीं ये सही खबर है। rahul gandhi जी ने रेलवे की निजीकरण की बात करी थी भारत जोड़ो यात्रा के दौरान, उसको भी फेक न्यूज कहा गया था। बाद में सबने देखा क्या हुआ।
आपने देखा दर्शकों, और ये सवाल भी उठ रहे हैं कि आखिर क-, स-, सरकार ने, अ, इ-, अ, पत्रकारों को क्या धमकाने की कोशिश कर रहे हैं? क्या यूट्यूबर जो सच्चे यूट्यूबर हैं जो सवाल पूछ रहे हैं, क्या उसके लिए कानून लाए गए हैं? आखिर मोदी सरकार को यू-, अ, सोशल मीडिया से इतना डर क्यों लगता है? ये आपने देखा इस रिपोर्ट में। अब देखना पड़ेगा इसका जवाब क्या बीजेपी दे पाएगी, ये एक बहुत बड़ा सवाल आएगा, क्योंकि बजबते कांग्रेस प्रूफ भी दे रही है कि सही खबर को भी सरकार ने गलत खबर ठहरा दिया। हालांकि कल मैंने बताया था कि अब सरकार ही डिसाइड करेगी कि सही खबर कौन है और गलत खबर कौन है। समझिए हालात क्या आ गए हैं, आप बेहतर तरीके से समझ रहे हैं। देश दुनिया की बड़ी खबरों के लिए देखते रहे SPN9NEWS। नमस्कार।